बात को आगे लेके चलते हैं Specific Rate Constant या Velocity Constant यह क्या चीज़ है Specific Rate Constant यह हम इसको Velocity Sir, Average नहीं करना Average उसर यह बिटे, Average भी होता है जो Rate of the Reaction होता है जिस पर Large Change होती है वो Average अलाज़ा होता है Velocity Constant इसलिए वो पर जब आप पढ़ेंगे तो आप अप clear हो जाएए अब यह क्या है Specific Rate Constant जब आप कोई भी Reaction हाप लेते है जासे A Moles of A Plus B Moles of B Going to C Moles of C Plus B Moles of B So हम इसके यह जब rate of reaction लिटे है इस चप्र लिटे है So हम लिटे है Rate of Reaction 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 Interactive proportion to Molar concentration of A C to power X And molar concentration of B C to power 1 अब आप कोड़े से परिशान होगे होगे है कि A T कर देता ने आप तो हमेशा यहां से यह उठा के यहां रख देते थे अब यहां से भी उठा के यहां रख देते थे यहां से यहां से का है यहां से यहां से यहां से अग्रताब बाताब देते दो । है